Hello and welcome back to my channel CodeWithLaxu. आज के इस वीडियो में हम ए डब्ल्यू के प्रैक्टिकल नंबर वन ए को परफॉर्म करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं हमारे वीडियो का एम क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे अपना इंडेक्स दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए, आज हम प्रैक्टिकल नंबर वन करने वाले हैं जिसका मेन एम है working with basic C sharp and A S P dot net. इसके अंदर हम ए वाला परफॉर्म करेंगे, create an application that obtain four int values from the users and display the product. मतलब हमें यूज़र से चार वैल्यूज़ इनपुट में लेने हैं और उसके बाद उसका प्रोडक्ट, मतलब वो सारे वैल्यूज़ के मल्टीप्लिकेशन करके डिस्प्ले कराने हैं। तो चलिए हम इसे Visual Studio में परफॉर्म करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना Visual Studio ओपन कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मेरा Visual Studio ओपन हो चुका है। मैं यहाँ पर simply create and new project के बटन पर क्लिक करूँगी और यहाँ से A S P dot net web application dot net framework को सिलेक्ट कर लेती हूँ। यहाँ मैं अपने प्रोजेक्ट को नेम दे देती हूँ प्रैक ए करके और यहाँ से सिंपली क्रिएट के बटन पर क्लिक कर देती हूँ और यहाँ से वेब फॉर्म को सिलेक्ट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। अभी इसके बाद आपको करना क्या होगा, यहाँ पे देखिए साइड में आपको एक सोल्यूशन एक्सप्लोरर दिखाई दे रही होगी, उससे आप नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करिएगा, आपको default dot A S P X का पेज दिखेगा, उस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। तो आपको तो पता ही होगा, जब हम ए एस पी एक्स का जो पेज को डिज़ाइन करते हैं उसमें सारा कंटेंट हम ए एस पी कंटेंट के अंदर ही लिखते हैं। तो बाकी ये सब चीज़ें हमें नहीं चाहिए, तो मैं इसे डिलीट कर देती हूँ। और उसके बाद यहाँ पे एंटर करके मैं सिंपली डिज़ाइन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेती हूँ। डिज़ाइन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है, पर आप इस पे ध्यान मत दीजिएगा क्योंकि ये सिर्फ यहीं दिखाई दे रही है। जब आप रन करोगे तो नहीं दिखाएगी। ये वाइट वाले स्पेस में जो भी आप डिज़ाइन करोगे सिर्फ वही दिखाएगी। तो हमें डिज़ाइन में हमारा जी यू आई कैसे होगा, हमें चार लेबल चाहिए होंगे जिसमें लिखा होगा enter first number, second, third, fourth करके, और चार टेक्स्ट बॉक्स चाहिए यूज़र की वैल्यूज़ को स्टोर करने को, और एक और टेक्स्ट बॉक्स चाहिए जिसमें हम प्रोडक्ट का रिजल्ट दिखा सकें, और एक बटन चाहिए होगा। ओके, तो सबसे पहले चलो हम डिज़ाइन करते हैं जी यू आई को। तो आपको यहाँ पे सर्च, सर्च बॉक्स में सिंपली लेबल लिख देना है और एंटर कर देना है। तो देखिए वहाँ पे लेबल ऐड हो जाएगी। उसके बाद स्पेसिंग देखिए यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स सर्च कर लेना है, फिर टेक्स्ट बॉक्स ऐड हो जाएगी। फिर मुझे ऐसे चार लेबल और टेक्स्ट बॉक्स चाहिए तो मैं फटाफट ऐड कर लेती हूँ।
तो यहाँ पर देखिए हमने अपना जीयूआई तो बना लिया, पर इसके अभी भी प्रॉपर्टीज़ को चेंज करना बाकी है। तो उसके प्रॉपर्टीज़ को कैसे चेंज करेंगे, आपको सिंपली लेबल पर अब एक बार क्लिक करना है और राइट क्लिक करना है और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ वाला ऑप्शन है उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो आपके सामने कुछ ऐसा विंडो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे टेक्स्ट का एक ऑप्शन होगा, आपको सिंपली वहाँ पे लिखना होगा एंटर फर्स्ट नंबर, ओके। और अभी सेकंड वाले को सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप सिलेक्ट करते जाओगे तो यहाँ पे वो टैब चेंज होती जाएगी और आपको यहाँ पे चेंजेस कर देना है, एंटर सेकंड नंबर। वैसे ही मैं सारे के नाम चेंज कर देती हूँ। ओके, तो यहाँ पे देखिए हमने नाम चेंज कर दिया है। अभी हमें ये बटन के भी प्रॉपर्टीज़ को चेंज करने होंगे, तो इसके लिए मेरे को बटन पर क्लिक करती हूँ और यहाँ पे बटन लिखा है वहाँ पे मैं सिंपली लिखूँगी कैलकुलेट। ऑलराइट, ये सारे हो गए। अभी हम ये इसको बंद कर देते हैं और यहाँ पर अभी मैं ये कैलकुलेट का जो बटन है उस पर डबल क्लिक करके एक फंक्शन क्रिएट कर लेती हूँ। तो कोई भी फंक्शन बनाने के लिए ए एस पी एस में आपको सिंपली बटन पर डबल क्लिक करना होता है, फिर उसके बाद वो उसका ऑन क्लिक सेट हो जाता है। ऑलराइट, तो हमारा जी यू आई बन गया। अभी हम अपना मेन कोडिंग करेंगे। तो इसके यहाँ पर हम करेंगे क्या, हम एक इंट करके डेटा टाइप ले लेंगे और इसके चार वेरिएबल बनाएंगे, चार नहीं पांच बनाएंगे, num one, num two, num three, num four और यहाँ पे एक प्रोडक्ट का भी वेरिएबल बनाएंगे। ओके, प्रोड करके। उसके बाद हमें करना क्या होगा, हमें एक एक वेरिएबल को जो भी यूज़र से वैल्यू मिलेगा उसको हमें टेक्स्ट बॉक्स में स्टोर करना होगा। तो उसके लिए हम कैसे करेंगे, तो हम सिंपली नम वन लिखेंगे is equals to int dot और यहाँ से पार्स करेंगे और यहाँ पे हम कैसे करेंगे, इसे टेक्स्ट बॉक्स से हम लेंगे टेक्स्ट बॉक्स वन डॉट टेक्स्ट में स्टोर करेंगे। ओके, वैसे ही चारों वेरिएबल का मैं फटाफट कर देती हूँ। और अभी हम एक प्रॉड कर क्या वेरिएबल है उसमें हमें अपना मेन प्रोडक्ट का फॉर्मूला लिखेंगे। तो प्रॉड करके वेरिएबल को मैं यहाँ पे लिखती हूँ इज इक्वल्स टू, यहाँ पे मैं करूँगी num one into num two into num three into num four. Okay, और इसके बाद मैं करूँगी क्या, यहाँ पे हमें अपने आंसर को टेक्स्ट बॉक्स में डिस्प्ले कराना है। इसके लिए टेक्स्ट बॉक्स का आईडी चाहिए रहेगा। तो हमारा जो टेक्स्ट बॉक्स फाइव है उसका आईडी है टेक्स्ट बॉक्स फाइव ही, तो उससे हम टेक्स्ट बॉक्स फाइव डॉट टेक्स्ट लिखेंगे is equals to text box five में कहाँ के ये फेच होने चाहिए, ये वाले वेरिएबल के। तो यहाँ पे मैं simply prod dot to string लिख देती हूँ और यहाँ से इसे क्लोज कर देती हूँ। और अभी हम अपने प्रोग्राम को रन करके देखते हैं कि इसका आउटपुट आता है कि नहीं। तो यहाँ पे सिंपली मैं रन के बटन पर क्लिक कर देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा आउटपुट था वो आ गया है। चलिए हम देखते हैं कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं इसमें वैल्यू डाल देती हूँ टू, देन यहाँ पे भी टू, देन यहाँ पे भी टू और यहाँ पे भी टू, और यहाँ पे इसे कैलकुलेट के बटन पर क्लिक कर देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, इसने हमें प्रॉपर प्रोडक्ट दिया है। इसका मतलब जो हमारा आउटपुट था वो सक्सेसफुली रन हो चुका है। तो अगर आपको इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट या इश्यू होगी तो feel free to comment me in the comment section. Thank you for watching this video.